हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to diet Kundali. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ lunch recipe for weight loss. ये बेसिकली एक weight loss thali है और इस थाली में calories हमें 382 calories मिलती हैं। साथ ही साथ इसमें प्रोटीन और Fiber काफ़ी अच्छी मात्रा में है। और इस थाली में हमने जो भी रेसिपीज़ को ऐड किए हैं ये सारे के सारे gluten free recipes हैं। सो जिन्हें भी ग्लूटेन सेंसिटिविटी की इशू है वो भी इस थाली को अपनी डाइट में लंच के टाइम पे ऐड कर सकते हैं। अगर आपको PCOD की प्रॉब्लम है, thyroid की प्रॉब्लम है, diabetes में ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है या फिर high cholesterol की इशू है तो भी आप इस थाली को अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। इस थाली में हमें काफ़ी अच्छी मात्रा में Fiber मिल रहा है जो कि आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने में बहुत मदद करेगा। सो फ्रेंड्स, चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस weight loss thali को किस तरीके से बनाना है। सभी के साथ टोटल 10 डेज़ की हाई प्रोटीन डाइट प्लान की सीरीज़ वीडियोस भी शेयर की हुई है। अगर आप इन वीडियोस को भी प्रॉपरली फॉलो करते हैं तो ये weight loss में बहुत हेल्प करेंगे। इन वीडियोस की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई हूँ, आप देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं।
अधिकतर लोग मुझसे ये सवाल करते हैं कि हमारा diabetes में ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है तो हमें क्या-क्या खाना चाहिए। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि रोजाना आपको अच्छी मात्रा में Fiber अपने डाइट में ऐड करना चाहिए। कम से कम 25 ग्राम से लेके 35 ग्राम तक का Fiber आपको रोज लेना चाहिए। अच्छी मात्रा में पानी लेना चाहिए, रेगुलरली एक्सरसाइज करना चाहिए, एक अच्छी नींद लेनी इंपॉर्टेंट है और आपको एक बैलेंस्ड मील लेना जरूरी है। आज की अगर आप weight loss thali देखेंगे, अगर आप इस तरीके से थाली बनाकर रोज अपने डाइट में ऐड करते हैं तो ये आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने में बहुत मदद करेगा। इसके साथ में आप Breathe well being वेबसाइट की भी मदद ले सकते हैं। Breathe well being ये एक clinically proven diabetes reversal program है। इस प्रोग्राम के माध्यम से आपके diabetes में बढ़े हुए ब्लड शुगर लेवल को आप कंट्रोल में ला सकते हैं। साथ में अगर आपका वजन बढ़ा हुआ है तो आप उसे कंट्रोल में ला सकते हैं। और अगर आप एक प्रॉपर डाइट और एक्सरसाइज को रेगुलरली मेंटेन करते हैं तो धीरे-धीरे कर कर हो सकता है कि फ्यूचर में आपके मेडिसिन कम हो जाएं या बंद भी हो सकते हैं। Breathe well being प्लेटफॉर्म के माध्यम से करीब 10,000 से भी ज्यादा लोगों को मदद हुई है उनके diabetes को रिवर्स करने में। चलिए अभी मैं आपको थोड़ी सी, अ, Breathe well being वेबसाइट के बारे में इंफॉर्मेशन दे देती हूँ, बताती हूँ कि ये प्रोग्राम किस तरीके से काम करता है। Breathe well being ये एक clinically proven diabetes reversal program है जो कि अमेरिकन diabetes एसोसिएशन के थ्रू रिकॉग्नाइज्ड है। इसके साथ में इसकी सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि ये नो आउटकम नो पे के मॉडल पे चलता है। यानी अगर क्लाइंट को ये लगता है कि उनका diabetes में एच बी ए वन सी का लेवल मिनिमम 10% भी अगर कम नहीं हुआ है तो उन्हें कुछ पे करने की जरूरत नहीं है, और अगर आपने पहले ही पे किया हुआ है तो आपने जो भी पे किया है वो आपको रिफंड हो जाएगा।
इस प्रोग्राम में आपको Diabetes एक्सपर्ट्स भी मिलेंगे जो कि आपकी डाइट और एक्सरसाइज का ध्यान रखेंगे। और डाइट और एक्सरसाइज कुछ इस प्रकार से डिजाइन किया जाएगा जो कि आप रेगुलरली उसे फॉलो कर सके और डेली रूटीन में आप उसे इम्प्लीमेंट कर सके। आपके लिए एक पर्सनलाइज्ड फिटनेस ट्रेनर भी रहेंगे जो कि इस बात का ध्यान रखेंगे कि आप रेगुलरली एक्सरसाइज कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। साथ में आपको अनलिमिटेड डॉक्टर्स कंसल्टेशन मिलेगी। इनका एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है, आप उस ग्रुप में ज्वाइन होकर आपके अगर कोई भी सवाल है तो आप वो पूछ सकते हैं, अपने एक्सपीरियंस भी आप उसमें शेयर कर सकते हैं। इवन दूसरों के एक्सपीरियंस को देखकर आप मोटिवेट भी हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे इस कोड DIETK100 का यूज करते हैं तो जो फर्स्ट कंसल्टेशन है हंड्रेड रुपीज वाली वो आपको फ्री में मिलेगी। सो BreatheWellBeing वेबसाइट की जो भी इंफॉर्मेशन है, सारी डिटेल्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां से चेक कर सकते हैं। चलिए अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
इस weight loss thali में जो सबसे पहला हम रेसिपी ऐड करेंगे ये है बैंगन की सब्जी और इस सब्जी में calories हमें केवल 98 calories मिलती हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए एक छोटा सा टमाटर लिया है मैंने, 100 ग्राम का बैंगन लिया हुआ है। ये सारे गांवटी बैंगन हैं, गांव वाले बैंगन हैं फ्रेंड्स। और साथ में मैंने यहाँ पे 50 ग्राम का प्याज लिया हुआ है। सो इन सारी सब्जियों को अच्छे से वॉश करके हमको फाइनली चॉप कर लेना है। यहाँ देखेंगे तो क्ले के पॉट में मैंने अभी एक चम्मच का तेल ऐड किया है, थोड़ा सा जीरा ऐड करना है, प्याज ऐड करके अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लीजिए, थोड़ा फ्राई हो जाएगा। इसके बाद इसमें हमें टमाटर ऐड कर लेना है और कटा हुआ बैंगन ऐड करना है। थोड़ा सा हल्दी और नमक ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा पानी ऐड करके एक ढक कर पाँच से सात मिनट तक कुक होने के लिए छोड़ दीजिए। यहाँ देखेंगे तो बैंगन जो है ये अच्छे से कुक हो गए हैं। ऊपर से इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने मैगी मसाला मैजिक है ना, वो पाउच का आधा पाउच मैं अभी इसमें ऐड कर रही हूँ और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ऊपर से धनिया पत्ती ऐड करना है और हमारी जो हेल्दी बैंगन की सब्जी है फ्रेंड्स ये बनकर रेडी है। ये सिंगल सर्विंग है और सिंगल सर्विंग बैंगन की सब्जी में हमें calories 98 calories मिलती हैं, प्रोटीन 2.38 ग्राम है, कार्बोहाइड्रेट 8.94 ग्राम है, फैट 5.49 ग्राम है और फाइबर 5.53 ग्राम्स मिल रहा है। इस weight loss thali में अब हम दूसरी जो रेसिपी ऐड करेंगे ये है लहसुनी दाल पालक और इस रेसिपी में calories हमें केवल 126 calories मिलती हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए क्ले पॉट में एक बड़ा चम्मच मैंने फाइनली चॉप किया हुआ लहसुन ऐड किया है। इसे एक तीन से लेकर चार मिनट तक हमें रोस्ट करना है, जब तक कि लहसुन जो है ये हल्का सा ब्राउनिश ना हो जाए। अब इसमें मैं करीब 50 ग्राम के आसपास का पालक अच्छे से वॉश करके चॉप करके रखी थी, ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और इसे अभी एक पाँच से लेकर सात मिनट तक हमें अच्छे से कुक करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दाल। सो दाल के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ मूंग दाल और मैंने तीन चम्मच बड़े चम्मच मूंग दाल लिए हैं। इसका वेट नियरली पैंतीस ग्राम है।
इसे एक से लेके दो बार हमें अच्छे से वॉश कर लेना है। अभी हमें इस दाल को पैन में ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ऊपर से एक कप पानी ऐड करना है। थोड़ा सा हल्दी नमक ऐड करके ढक कर एक दस मिनट तक कुक होने के लिए छोड़ दीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ देखेंगे तो दाल पालक जो है ये ऑलमोस्ट बनकर रेडी है। ऊपर से जो आधा पैकेट बचा हुआ था ना मैगी मसाला मैजिक का, वो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और अच्छे से मिक्स करके एक से लेके दो मिनट तक कुक करना है। हमारा जो ज़ीरो ऑयल लहसुनी दाल पालक है ये बनकर रेडी है। ये सिंगल सर्विंग है, यानी वन पर्सन के लिए है और सिंगल सर्विंग लहसुनी दाल पालक में calories हमें 126 calories मिलती हैं। प्रोटीन 9.43 ग्राम है, कार्बोहाइड्रेट 19.44 ग्राम है, फैट 0.79 ग्राम है और फाइबर 4.47 ग्राम्स मिल रहा है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस weight loss thali में हमें थर्ड कौन सी रेसिपी ऐड करनी है। तो ये है मसाला पराठा की रेसिपी और सिंगल इस मसाला पराठा में हमें calories केवल 54 calories मिलती हैं। सो, चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले तो चॉपर में मैंने आधा कैरेट या फिर गाजर ऐड किया है चॉप करके, साथ में एक मुट्ठी भरकर मैंने इसमें पालक ऐड किया है और इसे अभी हमें अच्छे से चॉप कर लेना है फाइनली कुछ इस तरीके से। चॉप की हुई सब्जी को एक प्लेट में ऐड कर लीजिए। साथ में यहाँ पे देखेंगे तो वन फोर्थ कप भरकर मैं यहाँ पे ओट्स का पाउडर ऐड कर रही हूँ। अगर आप ओट्स का पाउडर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप उसकी जगह पे गेहूँ के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो बेस्ट रहेगा फ्रेंड्स अगर आप ज्वार के आटे का इस्तेमाल करें या तो फिर आप रागी के आटे का इस्तेमाल करें या फिर कोई भी मिलेट्स का आटा आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और ऊपर से अभी थोड़ा सा नमक ऐड कर लेना है। साथ में ये देख रहे हैं तो ये है मिर्ची और लहसुन का पेस्ट। सो ये मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें और इसे बेसिकली हमें दो पोर्शंस में डिवाइड करना है। ये जो आप डो देख रहे हैं ना, इससे हम दो मसाला रोटी जो है ये इजीली बना पाएंगे। और यहाँ देखेंगे तो तवे के ऊपर थोड़ा सा तेल ऐड करके उसको ग्रीस कर लिया था मैंने। और ये जो मसाला रोटी का जो बैटर है ना, इसे अभी हमें तवे पे स्प्रेड करना है। गैस के फ्लेम को स्लो पे रखिएगा। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको एक प्रॉपर सा गोल सा शेप हमें दे देना है। और फ्रेंड्स, ऊपर से तेल घी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। मीडियम फ्लेम में इसे हमें एक चार से लेकर पाँच मिनट तक अच्छे से कुक करना रहेगा। दोनों साइड इसे इस तरीके से पलट पलट कर कुक कर लीजिए और हमारी जो हेल्दी इंस्टेंट ओट्स रोटी है ये बनकर रेडी है। सिंगल ओट्स रोटी में calories हमें 54.40 calories मिलती हैं, प्रोटीन 1.97 ग्राम है, कार्बोहाइड्रेट 9.08 ग्राम है, फैट 0.81 ग्राम है और फाइबर 1.98 ग्राम्स मिल रहा है। हम हमारे weight loss thali में ऐसे दो इंस्टेंट ओट्स रोटी जो है ये ईजिली ऐड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस weight loss thali में हम लेंगे लहसुनी दाल पालक, साथ में बैंगन की सब्जी, एक मीडियम साइज़ चॉप किया हुआ कुकुम्बर, दो इंस्टेंट ओट्स की रोटी, साथ में ये देख रहे हैं तो ये है सिक्सटी ग्राम का दही। इस पूरी weight loss thali में calories हमें केवल 382.73 calories मिलती हैं। प्रोटीन 18.11 ग्राम है, कार्बोहाइड्रेट 50.78 ग्राम है, फैट 10.41 ग्राम है और फाइबर 15.46 ग्राम्स मिल रहा है। फ्रेंड्स, इस थाली में हमें प्रोटीन्स और फाइबर काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल रही है, सो आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। आई होप आप सभी को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव सबके साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you, thank you so much. फिर से मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye, take care.